Hello friends, myself dr suniltanvar, director jaipur doorbeen hospital and ENT surgeon. दोस्तों, आज हम बात करेंगे thyroid की प्रॉब्लम के रिगार्डिंग। जो आज का डे है 25 मई, दोस्तों वो world thyroid day actually WHO मनाया जाता है, जिससे thyroid से जो होने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं उसकी अवेयरनेस को क्रिएट करने के लिए, लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए वर्ल्ड thyroid डे 25 मई दोस्तों हर साल सिंस 2007 ये मनाया जाता है। आ, दोस्तों thyroid की जो प्रॉब्लम है एक बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है, इसलिए हमें इसको सबसे पहले तो ये जानना है कि ये thyroid क्या बला है, क्या है thyroid. दोस्तों जो thyroid है वो हमारी गर्दन में, जो हमारी नेक के अंदर करीब एक बटरफ्लाई शेप, जिसका वेट अगर हम बात करते हैं तो 25 ग्राम के आसपास होता है। तो ये तितली नुमा बटरफ्लाई शेप एक ग्लैंड होती है यहाँ नेक के बीच में। आ, दोस्तों इसमें दोनों तरफ दो लोब होती हैं और ये दोनों तरफ जो है ये लोब जो है बीच में जुड़ी हुई होती है। ये हमारी thyroid ग्लैंड होती है। दोस्तों thyroid जो ग्लैंड होती है वो हमारे शरीर की एक बहुत महत्वपूर्ण ग्रंथि है। इसमें जो thyroid जो ग्लैंड है उससे क्या है, एक हार्मोन निकलता है जिसको हम थायरोक्सिन बोलते हैं, थायरोक्सिन हार्मोन। दोस्तों ये जो थायरोक्सिन जो हार्मोन है ये हमारी बहुत सी जो शरीर की जो क्रियाओं को कंट्रोल करता है एंड बहुत सी शरीर की क्रियाओं को सिंस बर्थ, यानी अगर हम बात करते हैं कि अगर बच्चा पेट में होता है, जब प्रेगनेंसी होती है, उससे और ताउम्र जो है हमें thyroid हार्मोन की ज़रूरत होती है। ये thyroid हमारा मानसिक विकास, हमारा शारीरिक विकास, हमारा न्यूरोलॉजिकल जो है, हमारा मेटाबॉलिकली, हमारे शरीर की बहुत सारी क्रियाओं को कंट्रोल करता है। अब अगर दोस्तों हम बात करते हैं कि प्रॉब्लम thyroid की क्या है, दोस्तों thyroid का जो वर्क है वो अगर नॉर्मल जो उसका फंक्शन है उससे ज़्यादा या उससे कम, अगर दोनों है तो दोनों प्रॉब्लम करता है। That means suppose अगर thyroid जितना हार्मोन जितना बॉडी में हमारे को चाहिए वो हार्मोन नहीं बन रहा है, thyroid हार्मोन की मात्रा हमारे thyroid ग्लैंड से कम सीक्रेट हो रही है, उस सिचुएशन को हम हाइपोथायराइडिज्म कंडीशन बोलते हैं। दूसरा वो सिचुएशन जब हमारे को थायरोक्सिन हार्मोन जितना चाहिए उससे एक्सिस में हमारी ग्लैंड निकाल रही है, उसको हम हाइपरथायराइडिज्म बोलते हैं। सो दोस्तों ये दो सिचुएशन है, हाइपोथायराइडिज्म एंड हाइपरथायराइडिज्म।
80% पेशेंट्स को जो प्रॉब्लम होती है वो हाइपोथायरॉयडिज्म है, यानी हमारे को जितना हमारे को बॉडी में थायरोक्सिन का हार्मोन चाहिए होता है वो कम बनता है। अब दोस्तों पहले बात करते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म की। क्या कारण है हाइपोथायरॉयडिज्म की? दोस्तों हाइपोथायरॉयडिज्म के अगर कारण की बात करते हैं, बहुत बार जो हमारी ग्लैंड है वो जितना किसी डिजीज़ के कारण, थायरोइडाइटिस हो गया, कोई इन्फेक्शन हो गया, वायरल इन्फेक्शन हो गया, बहुत बार क्या होता है उस इन्फेक्शन के कारण जितना हार्मोन चाहिए वो नहीं निकल पाता। दूसरा, बहुत बार क्या है हार्मोन के लिए कुछ क्या है मिनरल्स चाहिए होते हैं, जैसे हमारे को आयोडीन चाहिए होता है जो उस हार्मोन को बनाने के लिए। बहुत बार क्या है आयोडीन डेफिशिएंसी स्टेट्स होते हैं, गोइट जहाँ पे क्या होता है कि जो पहाड़ी एरिया होते हैं जहाँ आयोडीन की डेफिशिएंसी होती है, वो भी एक इम्पोर्टेंट कारण होता है जिसके कारण जो ग्लैंड जो है वो कम सीक्रेट करती है। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं, बहुत बार क्या है जेनेटिक भी होता है कि जैसे आपको जो है फादर को है, मदर को है, तो भी क्या है हमारे को जेनेटिकली भी बहुत बार क्या है कि जो हमारी thyroid की जो ग्लैंड है उसमें कोई गांठ बन गई, उसमें कोई ट्यूमर बन गया, उसमें कोई कैंसर बन गया, तो उसके कारण जो thyroid का जो नॉर्मल पार्ट है वो डिस्ट्रॉय हो गया और हमारे को कम मात्रा में हार्मोन निकला। सो दोस्तों ये तीन या चार इंपॉर्टेंट रीजन है जिसके कारण जो है वो हमारे हार्मोन की मात्रा हमारे ब्लड में कम होती है और जिसको हम हाइपोथायरॉयडिज्म बोलते हैं। नाउ हाइपोथायरॉयडिज्म को कैसे हम पहचाने, क्या इसके लक्षण है, what is the symptoms and sign of hypothyroidism, कैसे हम पहचाने कि मेरे को हाइपोथायरॉयडिज्म है। दोस्तों हाइपोथायरॉयडिज्म और हाइपरथायरॉयडिज्म के दोनों के अपने अलग-अलग लक्षण होते हैं। हम बात करते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म। हाइपोथायरॉयडिज्म में क्या है, number one unexplained weight gain. बहुत बार पेशेंट कहता है सर मैं तो कुछ खाता भी नहीं और उसका वेट गेन होता है। अमूमन हाइपोथायरॉयडिज्म फीमेल पेशेंट को ज़्यादा होता है। इसके अलावा वेट गेन के अलावा उसका हेयर लॉस, बाल झड़ना, मूड स्विंग होना, मन का उदास होना एंड जो है दिन भर जो है सुस्ती का रहना एंड इसके अलावा बेसिकली जो है पेशेंट को आ, भूख कम लगना है और बाल झड़ना हो गया। इसके अलावा जो है पेशेंट्स को बहुत बार क्या है माहवारी से रिलेटेड भी प्रॉब्लम होता है, उनको माहवारी समय से पहले और बार-बार और लंबे समय तक रहती है। सो वेट गेन हो गया, हेयर लॉस हो गया एंड जो है उसको मेंस्ट्रुअल डिस्टर्बेंस हो गया, लॉस ऑफ एपेटाइट हो गया एंड डिप्रेशन टाइप में उसका मूड रहता है। ये कॉमन उसके सिम्टम्स हैं।
दोस्तों, अब अगर बात करते हैं उसका क्या, कैसे उसको, हमने देखा हमारे को हाइपोथायरॉयडिज्म है तो उसका कैसे डायग्नोसिस बनाया जाता है और उसका क्या ट्रीटमेंट होता है। दोस्तों, सबसे पहले जब चिकित्सक के पास पेशेंट जाता है thyroid की प्रॉब्लम के लेके, तो उसमें एक कॉमन टेस्ट कराया जाता है जिसको टीएफटी बोलते हैं, यानी thyroid फंक्शन टेस्ट, जिसमें टी थ्री, टी फोर और टी एस एच तीन हार्मोन का टेस्ट एक साथ कराया जाता है। पहले दोस्तों इनको समझना चाहिए, टी थ्री और टी फोर एक्टिव थायरोक्सिन का फॉर्म है। दूसरा है टी एस एच। ये टी एस एच दोस्तों क्या करता है कि जो हमारा हार्मोन है वो टी थ्री और टी फोर को कंट्रोल करता है। हमारा ब्रेन क्या है, ये टी एस एच हार्मोन को रिलीज करता है इन टी थ्री और टी फोर को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि बॉडी में एक सिस्टम होता है कि अगर हमारी ग्लैंड कम मात्रा में हार्मोन निकाल रही है, कम मात्रा में हार्मोन निकाल रही है, तो टी एस एच हार्मोन जो है वो सीक्रेट होता है, जो उसको एक्सेस मात्रा में निकालने के लिए, यानी उसके जो है सीक्रेशंस बढ़ाने के लिए। सो दोस्तों, उस हार्मोन के माध्यम से, thyroid टेस्ट के माध्यम से हमें ये पता लग जाता है कि हमारे को कितना कम जो है वो आ, मात्रा में थायरोक्सिन है और उतना ऊपर से जो है वो एल्ट्रोक्सिन यानी thyroid जो है वो उसकी टेबलेट स्टार्ट की जाती है। वो टेबलेट हमें कंटिन्यू जो है वो लेनी होती है और महीने में या शुरू में और फिर तीन महीने में टेस्ट करा के उसको आगे जो है डोज उसको कंट्रोल की जाती है। दूसरा दोस्तों, बहुत बार क्या है thyroid के अंदर अगर आपको गांठ बन गई और साथ में जो है आपका हार्मोन का जो है हाइपोपैरा हाइपोथायरॉयडिज्म भी है, तो जो गांठ जो बनी हुई है उस गांठ को जो है सर्जरी करके निकाला जाता है और उसके बाद में thyroid जो है वो उसकी टैबलेट स्टार्ट की जाती है। दूसरा दोस्तों, जो दूसरा जो है फॉर्म है जिसमें हाइपोथायरॉयडिज्म हाइपरथायरॉयडिज्म है। हाइपरथायरॉयडिज्म में दोस्तों क्या है कि जो जितना हमें एक्सेस मात्रा में हार्मोन जो निकल रहा है वो हमारे बॉडी को नुकसान करता है। तो उसके क्या लक्षण हैं कि उसमें जो है वो आपको अनएक्सप्लेन्ड वेट लॉस, आपका वज़न कम होगा, ठीक है, आपका जो है वो पाल्पिटेशन होगा, दिल की धड़कन बहुत तेज़ होगी और आप पेशेंट को बहुत सारा पसीने होंगी और उसको जो है वही माहवारी से रिलेटेड एंड अनएक्सप्लेन्ड डायरिया, बार बार उसको लूज मोशन होगी एंड पेशेंट का वेट गिरता जाता है। एंड बहुत लंबे समय तक अगर हाइपोथायरॉयडिज्म रहता है, हाइपरथायरॉयडिज्म रहता है, सो दोस्तों पेशेंट की धड़कन के साथ उसकी आंखें बाहर आ जाती हैं और पेशेंट को यूं ट्रेमर्स आते हैं, यानी उसकी आंख के पीछे एक फैट जमा हो जाता है, इसको हम टॉक्सिक गोइटर बोलते हैं। एंड इसमें अगर जो है हमने जांच कराने पे हमें पता लगता है कि कितना हार्मोन बढ़ा हुआ है, तो उसके लिए एंटी thyroid ड्रग दिया जाता है उसको कंट्रोल करने के लिए।
बहुत बार क्या होता है कि अगर आपके उसमें गोइटर है, जिसको हम ग्रेव डिजीज़ भी बोलते हैं, तो उस गोइटर को पहले दवा देके कंट्रोल करके उसको हटाया जाता है, उसकी सर्जरी की जाती है। हाइपरथायरॉयडिज्म में भी, जिससे क्या है पेशेंट को आने वाले जो है उससे दुष्परिणाम और उससे बढ़े हुए से नुकसान रोका जा सके। सो दोस्तों, हमने जाना क्या है हाइपरथायरॉयडिज्म, क्या है हाइपोथायरॉयडिज्म और क्या इसका ट्रीटमेंट है। बट दोस्तों, इस वर्ल्ड thyroid डे के दिन हमें ये कसम लेनी है, हमें ये प्रॉमिस करना है कि अगर हम thyroid के हमारे को पेशेंट है, thyroid की प्रॉब्लम है, उसकी जो चिकित्सक के बिना बताए उसकी टेबलेट्स, उसकी दवा को हम बंद नहीं करें। चिकित्सक ने अगर सर्जरी बताई है तो उसको सर्जरी का पालन करें, जिससे क्या है आने वाले जो है समय में आपको प्रॉब्लम नहीं हो। सो, दोस्तों, I think I hope this information regarding the thyroid problem is useful for you. You can share this information to your family and friends. अगर आपको thyroid प्रॉब्लम से रिलेटेड और कोई सवाल है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। And for the detail more information you can log in my website jaipurdoorbeenhospital dot com. Thank you.